नमस्कार दोस्तों, एक्जाम जीत में आपका स्वागत है, आज हम CGPAC, ACF Special Class में 36 गड़ के मध्वपूर करेंट अफेर करने वाले हैं, तो आज हम फरवरी और मार्च महा में जितने भी करेंट अफेर बन सकते हैं, उन सब के MCQs करने वाले हैं, तो आज का कुश्चन स्टाट करते हैं, तो पहला कुश्चन है, मध्य भारत का पहला 5G Lab कहां इस्थापित किया गया है, अब इन से संबंदित कोश्चन देख लेते हैं, कि क्या कोश्चन आपको एक्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो अनुसंधान और नवा चार को बढ़ावा देने के लिए, नवा र अब एक्सलेंट में 5G Lab स्थापित किया गया है, यह देश के स्टार्ट अप्स और उद्धोगों के लिए 5G तगनिक उप्योगी साबित होगा, अगला कुश्चन देखते हैं, तो नेक्स कुश्चन आपको दिया है, खेल विकास प्रादी करण के तहत, प्रदेश के कितने खेल अकादमी खोले जाएंगे, पहला अपसंतिया है 10, अपसं दूसर दिया 11, अपसं तीसर दिया 12, और चौथा अपसंतिया 13, तिनका सही आंसर हो जाएगा, अपसं तीसरा इसका सही आंसर हो जाएगा, खेल विकास प्रादी करण के तहत, प्रदेश में 12 खेल अकादमी शुरू की जाएगी बिलासपूर जीली की दो स्टेडियम में सबसे अधिक पांच खेल अकादमी की संचालन किया जाएगा जबकि रायपूर में जो है चार अलग अलग जगों पर चार खेल अकादमी खुलेगी इसके साथ ही सुभास स्टेडियम को भी खेल अकादमी से इसके सही आंसर हो जाएगा ड्र ने जो है देश का एसा पहला सरकारी स्कूल है जिसने हासिल किया है पलेटिनप क्लब तो इससे सम्बंदि कुस्चिन जानलेते हैं कि क्या कुश्चिन और पूछे डिंति वजगयी की मंत्रा ले और बेहतर प्रदर्शन करने वाले क्लबों को प्लेटिनम आवार्ड से नवा जा जाता है उसके बाद जो है गोल्ड, सिल्वर, ब्रांच मेडल के जरिए रैंकिंग तैकी जाती है तो वर्स 2019 में बेहतर प्रदर्शन के लिए बिलासपूर के डाक्टर कलाम कलब को जो है प्ल सुभारम कब हुआ पहला अपसन दिया है 26 फरवरी को अपसन दूसरे दिया 27 फरवरी को अपसन तीसरे दिया 28 फरवरी को और चौथ अपसन दिया 29 फरवरी को तिन का सही आंसर हो जाएगा अपसन 24 का सही आंसर हो जाएगा देश की पहली निशुल के नलसा विदिक सायता हे हेलफ लाइन का सुभारम जो है 29 फरवरी को हुआ है तो इससे संबंदित कुश्चन देख लेते हैं कि क्या कुश्चन बन सकते हैं तो भारत की पहली निशूल के लीगल एंड हेलफ लाइन नंबर 15100 जील्या नियालय परिशाय रायपूर में जो है 29 फरवरी को स्प्रारम हु ये पूरी तरह से निशूल के हेलफ लाइन होगी तो अगला कुश्चन देखते हैं तो नेक्स कुश्चन देख लेते हैं एक्स कुश्चन है, सी एम बोफेजवगिल ने किसकी जीवनी को इसकोली पार्टेग्रम में पढ़ाया जाने का एलान किया है पहला अपसंदी है मिनी माता, अपसंदी दूसरा दिया चंदूलाल चंदराकर, अपसंदी दिया महेंदर कर्मा और चौथ अपसंदी है नन अपसंदी से बब इन में से कोई नहीं तिन का सही आंसर हो जाएगा, आपसंदी दूसरा इसका सही आंसर हो जाएगा सी एम बोफेजवगिल ने हाली में जो है चंदूलाल चंदराकर की जीवनी को इसकूली पार्टेग्रम में पढ़ाया जाने का एलान किया है तो इसके और कौन को से कुश्चन बन सकते हैं इसको भी जान लेते हैं दूरुग के पूरो सांसत केंदरी राजमंत्री वो पत्रकार रहे चंदूलाल चंदराकर की 25 पूर्णिती थी पर जो है कारेक्रम का आयोजन किया गया और उसकी जीवनी को जो है इसकूल की पार्टे क्रम में सामिल की जाएगी अगला कुश्चन देखते हैं तो नेक्स कुश्चन आपको दिया है मनरेगा सौ दिनों का रोजगार देने वाले राज्यों में 36 गड़ कितने इस्थान पर है चतिस गड़ ने मनरेगा सौ दिनों का रोजगार उपलब्ध कराने में पूरे देस में 36 गड़ दूसरे इस्थान पर आ गया है चालू वित्ती वर्स 2019 में प्रदेश में अब तक 2,28,976 मनरेगा जाब काड़धारी परिवारों को सौधीनों का रोजगार उपलब्द कराया राजिस्थान जो है पहले स्थान पर है जबकि 36 गड़ जो है इसमें दोसरे स्थान पर है अगला कुशन देख लेते हैं तो नेक्स कुशन आपको दिया है अपसन तीसरे इसका सही आंसर हो जाएगा कांकिर जीला में जो है लायांग ले और करशाना पंडू का आयोजन किया गया तो इससे समबंदित कुशन जान लेते हैं कि क्या कुशन बन सकते हैं तो भानु प्रताप में आयोजित, लयांग, लय और करशाना, पांडुम, जीला, इस्तरीय, साररीक, बोद्धीक, एवं सांस्कृतिक क्रिड़ा प्रत्यों गिता हुए। इस समारों में जो है दस हजार से अधिक लोगों ने एक सांत रेला नरित किया। अगला कुश्चन द दिन का सही आंसर हो जाएगा, अपसन चौथा इसका सही आंसर हो जाएगा, दस फरवरी को 36 गड़ के 9 गठित 28 में जीले, गौरेला पेंडरा मर वही जो है अस्तित्व में आया। इससे संबंदित कुश्चन जान लेते हैं कि क्या कुश्चन इससे बन सकते हैं। तो 36 गड इसमें 166 ग्राम पंचायतें और 222 गाउं और दो नगर पंचायत गवरेला पेंडरा समाहित होगी। जीले का छेत्रवफल जो है 1,88,225 हेक्टेयर होगा। अगला कुश्चन देखते हैं तो नेक्स कुश्चन आपको दिया है। सरगुजा मेडिकल कॉलेज का नाम अब कि कोई नहीं तिरे का सही आंसर हो जाएगा अपसंद दूसरा इसका सही आंसर हो जाएगा इससे संबंदित कुश्चन जान लेते हैं कि क्या कुश्चन इससे पूछे जा सकते हैं आपके एक्जाम में तो 36 गड़ विधान सबब बजट सत्र के दूसरे दिन मुख्य मंत्री ब दूग छेतर में उतक्रिष्ट कारी है तू राज जी को मिला देष्ट में कौन सा इस्थान? पहला अपसंद दे है प्रतम, अपसंद दूसरा दिया 2 पसंद तिया आपसंद दिया 3 तिया और 4 आपसंद दी चतूर्त त्यनका सही आंसर हो जाएगा सुक्छु मद्यम और जुड़ी प्रक्रियाओं को आशन बनाने की दीशा में सांधार काम करने के लिए 36 गड़ को जो है रास्टी MSME पुरुसकार का उपवेजेता घोसित किया गया प्रदेश के वाणिजिक और उद्दोग मंतिर क्यवासी लखमा ने ये पुरुसकार केंद्री MSME मंत्री नितिन गड़करी से जो है क्रहन किया राज में लगभग जो है आठ दसंब्लो चार आट लाक लगुक सुच्छम और मध्यम इकाया इस्तापित है अगला कुश्चन देखते हैं तो एक स्कुष्चन दिया है आपको भूमी रिकार्ड के डिज़िली करण में देश के अगरणी राज्य है पहला अपसं दिया है गुजराद अपसं दूसरे दिया है उत्राखंड अपसं तीसरे दिया है च्छतिस गड़ और चाउथ अपसं दिया है नन अप जिस लेवा विन इसकोई नहीं तिन का सही आंसर हो जाएगा आपसं तीसरे इसका सही आंसर हो जाएगा च्छतिस गड़ जो है भूमी रिकार्ड के डिज़िली करण में जो है देश के अगरणी राज्य में शामिल है तो इससे संबंदित कुश्चन जान लेते हैं कि क्या कुश्चन बन सकत पर है अगला कुश्चन देखते हैं तो नेक्स कुश्चन आपको दिया है प्रदेश का पहला कैसलेस और पेपरलेस स्वास्त केंद्र बना पहला अपसं दिया धमतरी अपसं दूसरे दिया गुडियारी अपसं तीसरे दिया पार्टन और चौथ अपसं दिया सहरी समधाइक स्वास्त केंद्र प्रदेश के पहले मॉडल स्वास्त केंद्र के रूप में स्थापित हो चुका है राश्टी स्वास्त मिश्थन के द्वारा पाइलेट प्रोजेक्ट के तहत राजधानी के चार स्वास्त केंद्रों का चैन कर अस्पताल को मॉडल बनाने की बनाई गी थी इसमें रायपूर के गुडियारी राजा तलाप बाटा गाउं और बनपुरी स्वास्तकेंद्र का चैन किया गया था अगला कुश्चन देखते हैं तो नेक्स कुश्चन आपको दिया है मुख्यमंत्री सुपोश्ण अभियान में गरियबंजीले को कौन सब प मुख्यमंत्री सुपोश्ण अभियान जीले के चिनांकित कुपोशित बचों को कुपोश्ण से मुक्ति दिलाने में सहयक बनी है मुख्यमंत्री सुपोश्ण अभियान में बेहतर प्रदसन के लिए कांकिर जीले को जो है रास्टी इसका चावाट से सम्मानित भी किया गय अगला कुश्चन देखते हैं तो नेक्ट कुश्चन आपको दिया है प्रदेश का पहला सर्व उध्यान कहा खोला जाएगा पहला अपसन दिया है कांकिर घांटी में अपसन दूसरा दिया है गुरु घासीदात राष्टी उध्यान अपसन तीसरा दिया है जंगल सफारी और खोलने का निर्णा लिया गया है यह उध्यान जो है प्रदेश का पहला सवर पर उध्यान होगा आने वाले परियाटकों और वन्य जीहों के साथ 12 अलग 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 प्रजाती के साफ्प भी आपको देखने को मिलेगा अगला कुश्चन देखते हैं तो नेग्स कुश्चन महत्मा गंधी नरेगा योजना अंतरगर्द वित्ती वर्स 2019 में कौन से जीला ने तैम आप दंटों में अब तक उत्कृष्ट प्रदर्शन किया इनका पहला अपसंद यह दंति वडाड़ा, अपसंद यह दिया बीजदापूर, अपसंद यह कोंडागाओं और जौथ अपसंद यह नरायनपूर बीजदापूर जो है उत्कृष्ट प्रदर्शन किया महत्मा गंधी नरेगा योजना में तो इसे संबंदिन कुश्चन हम जान लेते हैं कि क्या कुश्चन बन सकते हैं वित्नी वर्स के लिए जब लेबर बज़र बनाये गया तो वर्स भर में 10.06 लाक मानव दीवस रिजित करने का लक्ष निर्गधारित किया गया था इसकी विरुध अब तक कुल 11.06 लाक मानव दीवस रिजित किया जा चुका है यह लक्ष के विरुध जो है प्रतिसत में बहुत अधिक है जो की राज़ भर में अणि जीलों की अपेक्छा प्रतम इस्थान पर है बिज़ापूर अगला कुश्शन दीखते हैं तो नेक्स ऐ आपको दियवा है घरो में सुक्षाता के मामले में 36 गड़ कितने पर है तो इसे संबंदित कुश्चिन हम जा लेते हैं कि क्या कुश्चिन है तो नेशनल हेल्स सर्वे की रिपोर्ट के अनुसार 36 गड़ की इस्थिती घरेली उस्वक्षता के मामले में कापी चिंता जनक है आकड़े बताते हैं कि प्रदेश में प्रदेश को 27 वे नमबर पर रखा गया है जबकि पडोसी राज़ों में मद्य प्रदेश, उतर प्रदेश सेंद, अंडे राज़ों की इस्थिती हमसे बैतर है अकड़ों के अनुसार प्रदेश की ग्रामिड छेतरों का हाल बेहाल है जबकि सहरी छेतरों का इस्थिती जो है थोड़ी अच्छी है तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें